ग्वालियर में मनोज के शुरुआती महीने स्थायित्व खोजने में ही बीत रहे थे। फीस और किताबों के बाद उसके घर से लाए पैसे भी खत्म होने लगे। तीन महीने उसे त्रिलोकी के साथ रहते हुए हो गए थे। त्रिलोकी के कमरे में उसका एक रूम पार्टनर केशव भी रहता था, इसलिए उस कमरे में दो की जगह तीन लोग हो गए। एक कमरे में तीन लोगों के रहने से त्रिलोकी को कोई कष्ट नहीं था, लेकिन उसके रूम पार्टनर केशव के विचार इतने सुलझे हुए नहीं थे। त्रिलोकी का रिश्तेदार होने के कारण केशव मनोज से अलग कमरा लेने के लिए सीधे सीधे कह नहीं पा रहा था, लेकिन वह चाहता था कि मनोज कहीं दूसरी जगह कमरा देख ले। केशव बीएससी कर रहा था। वह ज़्यादातर समय किताब हाथ में लिए बैठा रहता था। बीएससी करने के कारण वह बीए करने वाले मनोज को पढ़ाई में कमज़ोर मानता था। एक दिन केशव ने मनोज से कह ही दिया, मनोज तुम अपने लिए जल्दी अलग कमरा देख लो, तीन लोगों के लिए एक कमरे में रहने से मेरी पढ़ाई डिस्टर्ब होती है। मनोज ने केशव को आश्वासन दिया कि वह जल्दी ही अलग कमरा किराए पर ले लेगा, लेकिन जब त्रिलोकी को इस बात का पता चला तो उसने केशव को आड़े हाथों लिया। केशव, तीन लोग आराम से रह सकते हैं कमरे में, मनोज गला ग्वालियर में नया है, इसलिए पहले साल तो ये मेरे साथ ही रहेगा। त्रिलोकी ने मनोज को अपनी जिम्मेदारी मानते हुए केशव से स्पष्ट कह दिया। त्रिलोकी के निर्णय के विरुद्ध इस विरोध में केशव कुछ नहीं कह पाया, लेकिन वह मनोज से चिढ़ने लगा। एक सुबह त्रिलोकी को किसी काम से अपने गांव जाना पड़ा। मनोज कॉलेज चला गया, केशव अकेला कमरे पर रह गया। कॉलेज में एक पीरियड खाली था। मनोज और रविकांत द्विवेदी ग्राउंड में एक बेंच पर बैठकर इंग्लिश विषय को बीए में चुनने को लेकर चर्चा करने लगे। रविकांत ने इंग्लिश के लाभ गिनाने शुरू किए। मनोज, आजकल इंग्लिश के बिना कुछ भी नहीं हो सकता, इंग्लिश बहुत ज़रूरी है। मनोज इंग्लिश के नाम से ही घबराता था। उसके पर, उसने प्रतिवाद किया, लेकिन पीएससी में तो इंग्लिश की बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती। रविकांत ने दृढ़ता से कहा, पर ज़िंदगी में पड़ती है। किसने कहा कि तुम पीएससी में सिलेक्ट हो जाओगे? अगर पीएससी में नहीं हुए तो हिंदी का झुंझुना तुम्हारे पेट भी नहीं भर पाएगा। इंग्लिश आपके लिए नौकरी के लिए कई ऑप्शन खोल देती है। आप ट्यूशन पढ़ा सकते हो, किसी भी स्कूल कॉलेज में इंग्लिश पढ़ाने वाले लोगों की डिमांड ज़्यादा होती है। मनोज ने जब यह यथार्थ सुना तो घबरा गया। उसने पीएससी में सिलेक्ट न होने हो पाने के बाद की परिस्थिति पर विचार नहीं किया था। रविकांत ने कहना जारी रखा, भाई मनोज, आप पहले ही आर्ट जैसे अनुपयोगी सब्जेक्ट लेकर गलती कर चुके हैं। इन सब्जेक्ट के दम पर मार्केट में चार पैसे नहीं कमा सकते। अब कम से कम इंग्लिश बची है, जिसे अच्छे से सीख कर आप अपना भविष्य कुछ तो सुरक्षित कर सकते हो। मार्केट आधारित भविष्य के हिसाब से उसने कुछ भी गलत नहीं कहा था। इसलिए रविकांत से प्रभावित होकर उसने हिंदी साहित्य और इतिहास के साथ बीए में एक सब्जेक्ट इंग्लिश लिटरेचर रखने का निर्णय ले लिया।
चर्चा में शाम के चार बज गए। कमरे पर पहुंचकर देखा तो उसने वहाँ पर ताला लगा हुआ है। वह वहीं बैठकर केशव का इंतज़ार करने लगा। इंतज़ार करते करते दो घंटे बीत गए तो केशव को चिंता होने लगी। पास ही रहने वाले केशव के एक दोस्त के घर जाकर मनोज को पता चला कि वह तो अपने गांव डबरा चला गया है। So in this phase Manoj के साथ जो उसका फ्रेंड मिलता है उसको कहता है कि इंग्लिश बहुत इंपॉर्टेंट लैंग्वेज है, इंग्लिश के बिना कुछ नहीं है, हमेशा लाइफ में प्लान बी होना चाहिए। बात भी सही थी, क्योंकि कहीं ना कहीं हम इंडिया में ये सोचते हैं कि अगर किसी को इंग्लिश बोलनी आती है तो वो इंटेलिजेंट है। Not all, but हमारे जैसे एनवायरनमेंट में, गांव के एनवायरनमेंट में अगर कोई इंग्लिश में बात करता है तो we think कि ये बहुत इंटेलिजेंट होगा, ऐसा हम लोगों का मानना हो जाता है। But it is not right. Knowledge and the language both are different things. Language सीखना, बोलना is to easy, but आप नॉलेज गेन करते हो उसमें वक्त लगता है। तो ये था उनका राय थी उसके फ्रेंड की कि इंग्लिश सीखना ज़रूरी है। नाउ अगली फेज़ में देखते हैं क्या होता है। ललितपुर कॉलोनी में त्रिलोकी के कमरे का ताला अब भी बंद था। उसकी चाबी केशव अपने साथ ले गया था। उसके लिए समस्या यह था कि वह रात को कहाँ जाएगा। इतने बड़े शहर में इतने सारे मकानों के बीच मनोज रात को रुकने के लिए एक अदद छत ढूंढ रहा था, पर कोई आसरा उसे दिख नहीं रहा था। उसे भूख लग गई थी। उसकी जेब में बीस रुपए ही बचे थे। उसने बीस रुपए के दो छोले भटूरे खा लिए। अब बड़ी और भारी रात बितानी थी। मनोज को राजपूत बोर्डिंग में रहने वाला भदौरिया याद आ गया। वह राजपूत बोर्डिंग चला गया, लेकिन वहाँ जाकर पता चला कि भदौरिया बोर्डिंग में नहीं है, वह अपने गांव भिंड गया है। अब कोई रिश्तेदार या दोस्त पूरे ग्वालियर में मनोज का नहीं था जहां वह रात बिता सके। मनोज कॉलेज के बाहर अचलेश्वर मंदिर के पास बैठ गया। आज उसे महसूस हो रहा था कि रहने के लिए एक कमरा कितनी बड़ी उपलब्धि होती है। अचलेश्वर मंदिर के पास फुटपाथ पर कुछ भिखारी बैठे हुए थे। मनोज देर तक फुटपाथ पर बैठे इन भिखारियों को देखता रहा। कमज़ोर औरतें, बूढ़े बीमार आदमी मैली गठरियों को अपने पास रखे फुटपाथ पर सोने की तैयारी में थे। मनोज उन्हें देखकर अपना कष्ट भूल गया। वह तो आज पहली बार बेघर हुआ है। ये गरीब भिखारी तो रोज ऐसे ही रहते हैं। ये लोग क्या सोचते होंगे, क्या इच्छाएं होंगी इनकी, इनके लिए सुख क्या होता है। एक दो दूध में बच्ची अपनी माँ की छाती से चिपके हुए थे। क्या ये बच्चे भी जब बड़े हो जाएंगे तब ऐसे ही फुटपाथ पर सोएंगे? अपने कष्ट को भूलकर वह इन तमाम प्रश्नों में डूब गया, पर उसे इन प्रश्नों का कोई उत्तर नहीं मिल रहा था। धीरे धीरे सब भिखारी सो गए, लेकिन मनोज की आंखों में नींद नहीं थी। आज वह इन बेघर भिखारियों का सहयात्री था। उसकी वेदना आज इन भिखारियों की वेदना से घुल मिल गई थी। वह सोचता रहा, क्या वह कभी इस काबिल हो पाएगा जब इन लोगों के दुखों को दूर कर सके? सारी रात उसकी जागते हुई कट गई। अपने कष्ट को भूलकर वह रात भर इन गरीब और मजबूर लोगों के बारे में सोचता रहा। सुबह उसने पास ही नल पर जाकर मुँह धोया, पानी पिया और कटोरा तालाब में पार्क में जाकर बैठ गया। रात भर जागते रहने के कारण थके हुए मनोज को कटोरा तालाब की बेंच पर नींद आ गई। दो घंटे सोने के बाद उसकी थकान कुछ कम हुई। अगले पूरे दिन वह कई बार कमरे पर गया, हर बार वहाँ ताला ही लगा मिला। अब उसके पास एक भी पैसा नहीं बचा था। उसने दूसरा दिन कॉलेज में गुजार दिया और रात भूखे पेट कटोरा तालाब की बेंच पर करवटें बदलते हुए बिता दी। बेघरबारी का तीसरा दिन मनोज के लिए बहुत कठिन होने वाला था। मनोज जाने के लिए भी उसके पास, गाँव जाने के लिए भी उसके पास पैसे नहीं थे। वह सुबह सात बजे ही कमरे पर पहुँच गया, पर कमरा अभी भी बंद था। उसने ताले को पकड़कर हिलाया, लेकिन ताला हिलने से नहीं खुलने वाला था। निराश होकर वह कॉलेज चला गया, लेकिन थकान और भूख के कारण उसकी हिम्मत क्लास में जाने की नहीं हो रही थी। तो वह क्या करा उसने, ग्राउंड में बेंच पर बैठ गया। बेंच पर बैठे बैठे उसने विचार किया कि ऐसी तकलीफ़ें तो आएँगी ही, इन्हीं कठिनाइयों को तो पार करना है। इस विपरीत समय में भी मुझे धैर्य नहीं खोना है, मुझे पढ़ाई करना है, चाहे कुछ हो जाए। अचानक उसने अपने भीतर हिम्मत महसूस की। वह उठा और तेज कदमों से क्लास की ओर चल पड़ा। उसके बाद उसने लगातार तीन क्लास अटेंड की। उसने तय किया कि वह किसी के सामने रोएगा नहीं, गिड़गिड़ाएगा नहीं, किसी दोस्त से मदद नहीं मांगेगा। उसे लग रहा था कि संघर्ष के रास्ते पर चलकर वह अपने जीवन में कुछ करने लायक बन पाएगा। उसे अब इस संघर्ष में अजीब सी संतुष्टि होने लगी थी। रात हो गई। दो दिन से मनोज के पेट में अन्न का एक दाना भी नहीं गया था। भूख से बेहाल मनोज के शरीर में ताकत नहीं बची थी। उसे लग रहा था अब यदि उसे भोजन नहीं मिला तो वह चक्कर खाकर जमीन पर गिर जाएगा। चलते चलते ललितपुर कॉलोनी में सावित्री भोजन भोजनालय के सामने पहुँच गया। होटल के काउंटर पर एक तीस साल का युवक बैठा था, जो सावित्री भोजनालय का मालिक था। मनोज ने काउंटर पर बैठे मालिक से पूछा, मेरे पास पैसे नहीं है, क्या मुझे मजदूरी के बदले आपके यहाँ भोजन मिल सकता है? मनोज के इस वाक्य में निवेदन नहीं बल्कि भरोसा था, जैसे वह अपना हक मांग रहा हो। भोजनालय के मालिक ने उसे ऊपर से नीचे तक देखा। दुबले पतले मनोज के चेहरे पर दाढ़ी थी, ढीले ढाले पैंट शर्ट गंदे हो गए थे, चेहरा कमज़ोर था, आँखें अंदर को धंस गई। होटल मालिक ने कुछ सोचकर जवाब दिया, होटल में काम करने के लिए तो मेरे पास पहले ही वर्कर हैं। होटल मालिक की बात सुनकर मनोज निराश नहीं हुआ। उसने किसी उम्मीद के भरोसे कहा, मेरे लिए भोजन ज़रूरी है, पैसे न होने के कारण मैं मजदूरी करके भोजन करना चाहता हूँ।
होटल मालिक के यहाँ सैकड़ों लड़के खाना खाने आते थे। कईयों के पास समय पर देने के लिए पैसे नहीं होते थे, उधार भी खाते थे। कई बार उधार वापस मिलता भी नहीं था। कई बार लड़के पैसे ना होने पर रोनी सूरत बनाकर फ्री में भी खा जाते थे। होटल मालिक लड़कों की रग रग से वाकिफ था, लेकिन ऐसा कोई लड़का अथवा इस तरह का कोई प्रस्ताव इस होटल में पहली बार आया था। पहले कभी ऐसा प्रस्ताव नहीं आया। होटल मालिक ने नौकर को आवाज़ लगाई, इन भाई साहब को एक थाली लगाओ। मनोज के सामने दाल, आलू गोभी की सब्जी, पाँच रोटी और चावल से सजी थाली आ गई। वह खाना खाने लगा। उसका दिमाग सुन हो गया था। आज का भोजन साधारण नहीं था। भोजन पाने का आज का तरीका भी साधारण नहीं था। रोज कितनी आसानी से भोजन मिलता है, कितना कठिन होता है पेट पर पेट भर भोजन मिलना, यह आज मनोज को महसूस हो रहा था। उसकी आँखों में आँसू आ रहे थे जिन्हें वह रोक रहा था। वह होटल मालिक की इंसानियत पर भी भावुक हो रहा था। भोजन करने के बाद वह होटल मालिक के पास गया। धन्यवाद, अब आप मेरा काम बताइए, मैं कुछ भी काम कर सकता हूँ। होटल मालिक ने फिर मनोज से रूबरू हो रहा था। आपने खाना खा लिया है, आपको इसके बदले मजदूरी करने की कोई ज़रूरत नहीं है। तभी होटल में मनोज के कॉलेज का दोस्त रविकांत द्विवेदी आ गया। पूछने पर होटल मालिक ने उसे पूरी कहानी कह सुनाई। कारण जानकर उसने खाने के तीस रुपये निकालकर होटल मालिक की तरफ बढ़ा दिए, पर मनोज भोजन के बदले मजदूरी करने पर अड़ा रहा। इस सीन को अब होटल में उपस्थित प्रत्येक व्यक्ति देख रहा था। एक दाढ़ी वाला कमजोर सा लड़का खाना खाने के बदले मजदूरी करने की जिद पर अड़ा है। होटल मालिक उससे मजदूरी कराने को तैयार नहीं। एक लड़का दूसरा लड़का थाली की कीमत तीस रुपये निकाल कर हाथ में पकड़ाए। बड़ा अजीब दृश्य है। रविकांत को भी नहीं पता था कि कॉलेज में सीधा सरल दिखने वाला मनोज इतना जिद्दी है। मनोज जैसे किसी नशे में बोल रहा था। उसका दिमाग जैसे एक जगह आकर अटक गया था। उसको नहीं पता था कि यह जिद उसके भीतर क्यों और कैसे आ गई। उसने होटल मालिक से फिर कहा, यदि मुझे काम नहीं करने दिया जाएगा तो मैं यहीं खड़ा रहूँगा। आप होटल बंद कर देंगे तो होटल के बाहर खड़ा रहूँगा। तब तक खड़ा रहूँगा जब तक आप मुझे काम करने की अनुमति नहीं दे देते। तीन दिन सड़क पर बिताने के कारण उसे अभ्यास हो गया था। वह कह सकता था कि वह होटल के बाहर तब तक खड़ा रहेगा जब तक उसे काम करने की अनुमति नहीं मिल जाती। होटल मालिक के पास अब कहने को कुछ नहीं रहा। रविकांत को समझ नहीं आ रहा था कि वह क्या करे। वह अपने हाथ में तीस रुपए लिए खड़ा था। होटल में उपस्थित कुछ लोग इस दृश्य पर हंस रहे थे। कईयों को मनोज में एक बेवकूफ़ अथवा अति आदर्शवादी लड़का नजर आ रहा था। होटल मालिक ने हार कर नौकर से कहा, इन भाई साहब को अंदर ले जाओ, ये बर्तन साफ करेंगे। नौकरों को अजीब लगा। इस होटल में कई लोग फ्री खाकर चले गए, कई उधार खाकर वापस नहीं आए, पर होटल मालिक ने कभी किसी से बर्तन नहीं धुलवाए। होटल मालिक का यह एक व्यवसाय था, पर उसने कभी भी पढ़ने वाले लड़कों को पैसों के लिए परेशान नहीं किया। फिर भी उस होटल उसे बहुत कमा कर देता था। पर आज होटल मालिक को इस नौजवान की ज़िद ने मजबूर कर दिया। होटल मालिक ने एक बार वही बात दोहराई तो नौकर मनोज को अंदर ले गया। मनोज ने अंदर जाकर आधा घंटे तक बर्तन साफ किए। रविकांत होटल में बैठकर उसके बाहर आने का इंतज़ार करता रहा। मनोज ने वापस आकर होटल मालिक से कहा, भोजन के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। उसकी आंखों में चमक थी। होटल मालिक अपनी कुर्सी से उठा और काउंटर से बाहर आ गया। मनोज को उसने दरवाजे तक छोड़ा और जाते समय हाथ मिलाने के लिए अपना हाथ बढ़ा दिया। मनोज ने होटल मालिक से हाथ मिलाया। होटल मालिक कुछ बोलना चाह रहा था पर बोल ना सका। रविकांत उसे अपने कमरे पर ले गया। तो देखिए इसमें क्या हुआ, अब दोस्तों में ईर्ष्या होने लगी। अगर कोई साइंस का स्टूडेंट है, कोई आर्ट्स का, कोई कॉमर्स का, तो सारे ही सब्जेक्ट इंपॉर्टेंट होते हैं, आप किसी से भी सक्सेस हो सकते हैं। बट बीएससी वाले फ्रेंड ने उसको छोटा समझा, डिमीन किया और बाद में क्या हुआ कि उन्हें भूखा रहना पड़ा मनोज को और बहुत ज़्यादा स्ट्रगल देखना पड़ा। बट उन्हें पता चला, जब देखो हम कुछ बन नहीं पाते या हमारा घर छोटा है या मैं कुछ बन नहीं पा रही या आप लोगों में से बहुत सारे टेस्ट दिए होंगे, तो हमें लगता है हमारी लाइफ कितनी बेकार है। पर जब भी हमें ऐसा लगे तो हमें जो गरीब लोग होते हैं, जो भिखारी होते हैं, टेंट्स में रहते हैं, सड़क के किनारे, फुटपाथ पर, उनको एक बार देख लेना चाहिए और फिर भगवान को thank you बोलना चाहिए कि हमारी लाइफ कितनी ज़्यादा बेटर है। और जब हमें कुछ बड़ा बनना होता है, हमें और ज़्यादा अच्छा करना होता है लाइफ में, तो हमें अपने से ऊपर वाले को देखना चाहिए जो रिच है, प्रॉस्पेरिटी है, जो लग्जरियस लाइफ जी रहे हैं। तो इससे हमें सीख मिलती है कि हमें हमेशा सिचुएशंस के अकॉर्डिंग कैसे ढल जाना चाहिए और कैसे मेहनत करनी चाहिए, ईमानदारी का खाना चाहिए, ना कि भीख मांग कर या किसी और तरीके से। So in this phase Manoj का यहाँ से बहुत ज़्यादा स्ट्रगल स्टार्ट हो गया। अभी तक तो उसके घर में प्रॉब्लम्स थी, बट अब उसको पर्सनल लाइफ में खाने की और रहने की भी प्रॉब्लम आने लगी। तो शायद कोई इतना स्ट्रगल इस टाइम भी कर रहा होगा, पता नहीं कितने लोग कर रहे हैं, बट अपना जो उसने मन में विश्वास लिया था और एक उनके मन में ज़िद्दीपन आ गया था। ज़िद्दीपन कभी-कभी बहुत ज़्यादा अच्छा होता है जब आप अपने करियर के लिए ज़िद करते हैं, जब आप अच्छी चीज़ों के लिए ज़िद करते हैं। तो ऐसे ही मनोज ने भी ज़िद की। अब आगे देखते हैं नेक्स्ट चैप्टर में क्या होता है। Till then take care.